नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज जो है हम फेयर एंड फेस्टिवल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। ये हमारे HP GK MCQ series का Lecture - 2 है। इसमें जो है हम हाई लेवल क्वेश्चन देखने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को पता है HPPSC जो है अब ऐसे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछ रहा है जो बुकों में भी ढूंढने से नहीं मिल रहे हैं। तो इस सीरीज़ में जो मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, इसमें जो है हम ऐसे क्वेश्चन कर रहे हैं ताकि जो हमारी तैयारी हो HPPSC से भी दो कदम आगे की हो, चाहे एचपीएस हो, नायब तहसीलदार हो, अलाइड हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इससे अच्छे क्वेश्चन आपको मिल ही नहीं सकते। तो फेयर एंड फेस्टिवल से रिलेटेड सारे जो है हाई लेवल के क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं। अगर आपको एक Descriptive Lecture देखना होगा जिसमें फेयर एंड फेस्टिवल सारे बता रखे हैं डिस्ट्रिक्ट के, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर बेसिक क्वेश्चन देखने होंगे फेयर एंड फेस्टिवल के तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप ज़्यादा हाई लेवल एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे। मगर यहाँ तो हम हाई लेवल कर रहे हैं, ठीक है, जितना मुश्किल हो सकता है उससे ज़्यादा मुश्किल कराने की कोशिश आपको कर रहा हूँ। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ये पहला क्वेश्चन है हमारा, इसमें हमें जो है करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, ठीक है। Which of the above statement is correct, यानी यहाँ तीन स्टेटमेंट दिए, तीनों को रीड करेंगे और बताएंगे कौन सी इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट है। तो वन बाय वन जो है रीड करते हैं। पहले क्या बोल रहा है, Gugga fair is held in Dhog village near Joginder Nagar in the honour of woman who perform sati. तो कहना चाहता है सती करने वाली महिला के सम्मान में जो है जोगिंदर नगर के पास धोग विलेज में जो है गुग्गा मेला आयोजित किया जाता है। सेकंड में बोल रहा है Panch Bhisham festival is held at Tara Devi temple in Kangra. तो जो कांगड़ा का तारा देवी टेम्पल है वहाँ पंच भीषम फेस्टिवल होता है। थर्ड में बोल रहा है in Purag fair of Kotkhai Mahadev Devta is carried in Kamhali to Giri river for bathing ceremony. तो कोटखाई में जो पुराग मेला होता है वहां पर क्या होता है, महादेव देवता को जो है स्नान संस्कार के लिए जो है कमहाली से गिरी नदी तक ले जाया जाता है। तो यहाँ तीन स्टेटमेंट दिए, बताइए कौन सी सही है। तो काफी जो है हाई लेवल के क्वेश्चन है, आपको बोला ऐसे क्वेश्चन जो बुकों में ना मिले वो इस सीरीज में आपको कराए जा रहे हैं। तो आपको जो है आंसर बताता हूँ, इसमें राइट आंसर क्या है, ऑप्शन थ्री, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। जो आपके यहाँ थर्ड दे रखा है, in Purag fair of Kotkhai Mahadev Devta is carried in Kamhali to Giri river for bathing ceremony. तो जो पुराग फेयर है कोटखाई में होता है, जिसमें जो है महादेव देवता जो होते हैं इन्हें जो है कैरी किया जाता है, कहाँ से, कमहाली से लेके गिरी रिवर तक जो है इन्हें कैरी किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट और सेकंड वाली क्यों गलत है, ठीक है, ये भी पता होना चाहिए कि हमें क्यों गलत है यहाँ पर। तो आपको जो है एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है, बाकी वो मैं आपके दिखाऊंगा। यहाँ पर बोला है Gugga fair is held in Dhog village near Joginder Nagar. तो गुग्गा नहीं भाई, गुग्गा नहीं, यहाँ पर स्कॉडी फेयर होगा, ठीक है। स्कॉडी फेयर जो है धोग विलेज में होता है, जो कि जोगिंदर नगर के पास है। वहां पर जो है पुराने टाइम में कोई वुमन थी जिसने सती परफॉर्म किया, उसी की याद में। तो स्कॉडी फेयर कहाँ हो रहा है, ये जोगिंदर नगर के पास उतरा है। जोगिंदर नगर कहाँ है, मंडी में, ठीक है। तो जोगिंदर नगर जो है मंडी में, वहां पर जो है दोग विलेज है, वहां पर जो है स्कॉडी फेयर मनाया जाता है, गुग्गा नहीं स्कॉडी फेयर। अब यहाँ बोला पंच भीषम फेस्टिवल, ये मनाया तो कांगड़ा में ही जाता है, मगर कांगड़ा के कौन से टेम्पल में, तारा देवी टेम्पल में नहीं, बल्कि जयंती माता टेम्पल में मनाया जाता है। तो आप देख सकते हैं काफी हाई लेवल के क्वेश्चन यहाँ पर आपको कराए जा रहे हैं। फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट गलत है और थर्ड सही है। अब देखिए यहाँ एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है, ठीक है, पूरी एक्सप्लेनेशन दे रखी है, ऐसे नहीं क्वेश्चन करा रहा हूँ आंसर कर रहा हूँ, एक्सप्लेनेशन साथ में दी है। Skodi fair is held in Dhog village, ठीक है, वहाँ गुग्गा मेला लिखा था, यहाँ पर कौन सा होता है, स्कॉडी फेयर होता है, ठीक है, जो दोग विलेज है जोगिंदर नगर के पास। फिर बोला था पंच भीषम फेस्टिवल जो है तारा देवी में होता है, तारा देवी नहीं जयंती माता टेम्पल इन कांगड़ा, तो कांगड़ा का जो जयंती माता टेम्पल है वहाँ पंच भीषम फेस्टिवल होता है। थर्ड स्टेटमेंट जो थी वो हमारी सही थी। पुराग फेयर जो है कोटखाई में लगता है और महादेव देवता को जो है इसमें कैरी किया जाता है कमाली से लेके गिरी तक फॉर बाथिंग सेरेमनी। तो यहाँ पर जो है राइट ऑप्शन ऑप्शन सी था, ठीक है। थर्ड जो था यही यहाँ पर राइट था, यानी थर्ड स्टेटमेंट ठीक थी, बाकी दोनों गलत थी। चलिए सेकंड देखते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब वापस जो है यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स हमें दी गई है, वन बाय वन रीड करेंगे, हमें बताना है कौन सी सही है, ठीक है। Which of the above statement is correct. तो यहाँ बोल रहा है Renuka fair is celebrated in the month of November for six days, ten days after Diwali. तो जो रेणुका मेला है वो नवंबर के महीने में दिवाली के दस दिन बाद जो है छः दिनों के लिए मनाया जाता है। तो हाँ जी, ये स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है। जो रेणुका फेयर है वो छः दिन के लिए लगता है, ठीक है, दिवाली के दस दिन बाद लगता है और कितने दिन के लिए, छः दिन के लिए लगता है नवंबर के महीने में। फिर बोल रहा है it was declared international fair in October 2011। तो जो रेणुका फेयर है इसे इंटरनेशनल फेयर का दर्जा मिला हुआ है और अक्टूबर 2011 को ही मिला है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर हमारी ठीक है। तो सेकंड का राइट आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ the above, ठीक है। यहाँ पूछा which of the statement is correct, तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ऑप्शन डी करेंगे, all of the above is correct, ठीक है। रेणुका फेयर जो है कहाँ होता है, सिरमौर में होता है, ठीक है। दस दिन बाद जो है दिवाली के मनाया जाता है, छः दिन तक लगता है और नवंबर के महीने में, ठीक है। मंथ भी पता होना चाहिए कौन से महीने में, नवंबर में लगता है और इसे इंटरनेशनल फेयर का दर्जा भी मिला है, ठीक है। सात टोटल हिमाचल प्रदेश में इंटरनेशनल फेयर है, उसमें से एक रेणुका फेयर भी है सिरमौर का और इसे कब मिला था, अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को। तो काफ़ी ज़्यादा ज्ञान है हर एक क्वेश्चन में, अगर आप देखोगे सिंपल क्वेश्चन यहाँ नहीं डाले गए हैं, ठीक है। एक्सप्लेनेशन में वही सब चीज़ें जो मैंने आपको बताई। थर्ड देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट्स वाले क्यों डाल रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है एग्जाम में टफ करने के लिए जो एग्जामिनर है वो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन डाल रहा है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछ रहा। तो यहाँ पर भी देखिए तीन स्टेटमेंट दे रखी है, आपको बतानी इनकरेक्ट कौन सी है, ठीक है। ये भी रीड करना, इनकरेक्ट गलत पूछिए, सही नहीं गलत कौन सी है। तो पहले देख लेते हैं, Kullu Dussehra is an international fair declared in 1972। तो बताइए जो कुल्लू दशहरा है क्या उसे उन्नीस सौ बहत्तर में जो है अंतर्राष्ट्रीय मेला घोषित किया गया? तो बताइए फर्स्ट जो है यहाँ पर स्टेटमेंट ठीक है या नहीं है? तो हाँ ये ठीक है। तो कुल्लू दशहरा जो है इसे उन्नीस सौ बहत्तर में जो है इंटरनेशनल फेयर का दर्जा मिल गया। अब बोल रहा है this idol of Raghunath ji was brought from Banaras in 1651 AD by Raja Jagat Singh himself. तो राजा जगत सिंह जो है रघुनाथ जी की जो मूर्ति थी उसे आयु बनारस से जो है कहाँ पर, हिमाचल में लाए थे, कुल्लू में लाए थे। तो क्या राजा जगत सिंह लाए थे? नहीं जी, राजा जगत सिंह नहीं लाए थे, बल्कि कौन लाए थे, दामोदर दास लाए थे। तो जो हमने HP GK पढ़ा है तो वहाँ पढ़ा हुआ है, सिंपल सा है, दामोदर दास जी जो है लाए थे, ठीक है, राजा जगत सिंह खुद नहीं लाए थे। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत हो गई। थर्ड देखिए, Dussehra is also celebrated with great spirits in Baijnath town of Kangra. तो कांगड़ा के बैजनाथ शहर में जो है दशहरा बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। तो बताइए मनाया जाता है नहीं मनाया जाता? तो कांगड़ा वालों को तो पता है जो दशहरा है वो बैजनाथ में नहीं मनाते, ठीक है, बैजनाथ में जो है दशहरा नहीं मनाया जाता।
तो यहाँ पर पूछा था, यहाँ पर आपसे पूछा गया इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, तो यहाँ पर सेकंड भी इनकरेक्ट है क्योंकि यहाँ क्या लिखा है, राजा जगत सिंह लाए थे मूर्ति को, नहीं भाई दामोदर दास लाए थे। यहाँ बोला है दशहरा मनाया जाता है बैजनाथ में, मगर ऐसा है बैजनाथ जो है कांगड़ा का, वहाँ पर दशहरा नहीं मनाया जाता। इसके पीछे भी स्टोरी है, अभी जो है वीडियो लंबी हो जाएगी, स्टोरी नहीं बताऊंगा, बस ये क्वेश्चन को समझना, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट है गलत है, पहली ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, पूछा था इनकरेक्ट कौन सी है, तो सेकंड और थर्ड यहाँ दे रखा है, देख लेते हैं। हाँ बी ऑप्शन में दे रखा है सेकंड एंड थर्ड, ठीक है। ये जो है यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अब यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन में दे रखा है दशहरा को जो है इंटरनेशनल फेयर उन्नीस सौ बहत्तर में डिक्लेयर किया गया, ये जो है आपका ढालपुर मैदान में मनाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो है रघुनाथ जी की मूर्ति जो है अयोध्या से कौन लाया था, दामोदर दास लाया था, ठीक है। दामोदर दास जो है लाए थे रघुनाथ जी की मूर्ति अयोध्या से कुल्लू। फिर बैजनाथ में जो है नेवर, कभी भी दशहरा नहीं मनाया जाता बैजनाथ टाउन में। तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में भी ये सब चीज़ें दी हैं। फोर्थ देखिए, कंसीडर the following statements. अब यहाँ पर आपको बताना है तीन स्टेटमेंट दिए, करेक्ट कौन सी है, ठीक है, सही स्टेटमेंट आपको बतानी है कौन सी है। तो वन बाय वन रीड कर लेते हैं। In Minjar fair a procession starts from Akhand Chandni and terminates at the bank of river Chenab. तो मिंजर मेले में एक जुलूस जो है अखंड चांदनी से शुरू होता है और चिनाब नदी के तट पर समाप्त होता है। तो देखिए गलती क्या है, गलती है यहाँ पर, अगर आपने अच्छे से मिंजर मेले के बारे में पढ़ा होगा, चंबा वालों को तो वैसे ही पता है चिनाब रिवर कहाँ से आ गई, यहाँ रावी रिवर होना चाहिए था, ठीक है। रावी रिवर में जो है जाके खत्म होता है मिंजर मेला, जो वहाँ पर जो है जलेब चलती है वो अखंड चांदनी से स्टार्ट होगी और कहाँ पर रावी नदी के किनारे पे जो है वो खत्म होती है। तो यहाँ पर जो है चिनाब लिख दिया, तो पहली स्टेटमेंट तो गलत हो गई, ठीक है। Minjar fair was started by Raja Sahil Varman of Chamba. तो ठीक है, चंबा के जो साहिल वर्मन है उन्हीं ने जो है मिंजर फेयर स्टार्ट किया है। सेकंड स्टेटमेंट ठीक है, इजी सा है सेकंड स्टेटमेंट कि मिंजर फेयर जो है साहिल वर्मन ने स्टार्ट किए है। थर्ड में बोल रहा है Minjar fair is also celebrated in the commemoration of the victory of Raja Sahil Varman over the ruler of Trigarta. तो मिंजर मेला जो है त्रिगर्त के शासक पर राजा साहिल वर्मन की जीत की याद में मनाया जाता है। तो यहाँ पर जो है राजा साहिल वर्मन नहीं होगा, ठीक है। राजा साहिल वर्मन जो है उन्होंने मिंजर मेला स्टार्ट तो किया था, और मनाया क्यों जाता है, जो प्रताप वर्मन थे, ठीक है, चंबा के राजा प्रताप वर्मन थे, उन्होंने जो है त्रिगर्त, त्रिगर्त किसको बोलते थे, कांगड़ा, ठीक है, एंशिएंट नाम था, तो उस पर विजय प्राप्त की थी, उसी के चक्कर में, उसी की याद में, उसी के आप मान सकते हो कि लिए जो है मिंजर मेला मनाया जाता है। तो यहाँ पर बस ये गलती है, साहिल वर्मन नहीं है, ठीक है। साहिल वर्मन ने स्टार्ट किया मगर प्रताप वर्मन ने जो है त्रिगर्त पे विजय प्राप्त की थी, उसी के याद में जो है मिंजर मेला मनाया जाता है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी गलत हो गई। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, पूछा था करेक्ट स्टेटमेंट, सेकंड ही यहाँ पर करेक्ट है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। अब यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है, जो मिंजर है ये आपका जो है अखंड चांदनी से स्टार्ट होता है और बैंक ऑफ रावी, ठीक है, वहाँ चिनाब लिखा था, रावी के जो है किनारे पे आपका खत्म होता है। फिर यहाँ पर जो है साहिल वर्मन ने इसे स्टार्ट किया, जो प्रेजेंट फॉर्म है इसकी उसे जो है साहिल वर्मन ने स्टार्ट किया है। फिर यहाँ पर आपकी थर्ड स्टेटमेंट में बोला था कि साहिल वर्मन ने जो है त्रिगर्त पे विजय प्राप्त की, नहीं भाई, यहाँ पर राजा प्रताप वर्मन जो है इन्होंने जो है त्रिगर्त पे जो है विजय प्राप्त की थी और उसी की याद में जो है मिंजर मेला मनाया जाता है। फिफ्थ देखते हैं हम यहाँ पर कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। अब देखिए स्टेटमेंट्स चली हुई हैं यहाँ पर, तो छोटी छोटी गलतियाँ हो सकती है, वही हमें पकड़नी है, ठीक है। Shivratri of Mandi is given the status of state fair. अब मंडी वालों को क्या सबको ही पता है स्टेट फेयर नहीं है, क्या है, इंटरनेशनल फेयर है। मैंने आपको बताया हिमाचल प्रदेश में टोटल सात इंटरनेशनल फेयर है, आगे बताता हूँ कौन कौन से हैं, बाकी पहले लेक्चर देख लेते हैं। तो ये जो शिवरात्रि है ये स्टेट फेयर थोड़े, ये इंटरनेशनल फेयर है। तो यहाँ पर पूछा है which of the above statement is incorrect, तो ये देखने वाली बात है इनकरेक्ट, ठीक है, पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। Shivratri owes its origin to the birth of the present Mandi town built by King Surya Sen in 1526। तो इसमें समझिए जो शिवरात्रि है वो स्टार्ट किसने किया था, अजबर सेन ने, ठीक है। यहाँ पर सूर्य सेन लिख दिया तो ये ऐसे ही गलत हो गया आपका, ठीक है। मंडी जो टाउन है, मंडी सिटी है, उसे किसने एस्टेब्लिश किया, जो है अजबर सेन ने किया। भूतनाथ तो जो मंदिर है मंडी में, मंडी शहर में, उसे भी जो है इस्टेब्लिश किसने, अजबर सेन ने किया था। तो सूर्य सेन जो है इन्होंने जो है शिवरात्रि स्टार्ट नहीं किया 1526 में, किसने किया था, अजबर सेन ने यहाँ पर किया था। तो ये वाली स्टेटमेंट जो है आपकी यहाँ पर रॉन्ग दे रखी है, ठीक है। फिफ्थ में यहाँ पर आपकी जो सेकंड स्टेटमेंट है ये गलत दे रखी है। थर्ड देखिए, Raja Ajbar Sen installed a silver image of Madhav Rai and vested all powers to him. तो राजा अजबर सेन थे, उन्होंने जो है माधव राव को एक चांदी की मूर्ति स्थापित की और सभी शक्तियां उन्हें सौंप दी। तो राजा अजबर सेन ने, ठीक है, यहाँ उल्टा कर दिया, यहाँ पर होना था राजा सूर्य सेन, ठीक है, राजा सूर्य सेन थे मंडी के, ठीक है, अजबर सेन नहीं सूर्य सेन। तो सूर्य सेन ने जो है जो माधव राय की सिल्वर इमेज है, मूर्ति है, वो दी थी और ऑल पावर्स जो है सारी जो शक्तियाँ थी उन्हें सौंप दी थी। तो यहाँ पर जो है सूर्य सेन होना था। अब देखने वाली क्या बात है, शिवरात्रि फेयर जो है ये एक इंटरनेशनल लेवल का फेयर है, इसे स्टार्ट अजबर सेन ने किया था 1526 में, ठीक है। और यहाँ पर जो है अजबर सेन ने जो है मूर्ति नहीं दी थी बल्कि सूर्य सेन ने दी थी, ठीक है। जो सिल्वर इमेज है माधव राय की वो किसने दी थी, सूर्य सेन ने। तो तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर रॉन्ग हो गई है। तो पूछा ही था कौन सी इनकरेक्ट है, तो यहाँ पर कर दो ऑल ऑफ the above, कि सारी स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर गलत दी हुई है। तो देखिए Shivratri owes its origin Ajbar Sen ने 1526 में स्टार्ट किया, इंटरनेशनल फेयर है, सूर्य सेन ने जो है यहाँ पर silver image of Madhav Rai जो थी भेंट के रूप में दी थी। तो यहाँ पर जो है सारा एक्सप्लेनेशन में आपको दिया गया है। अगर आप हमसे स्टडी मटेरियल लेते हो, आपको इस नंबर पे WhatsApp करना है seven zero one eight one eight six five six one पे। किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, आपने जो है स्टडी मटेरियल लिख के WhatsApp करना है इस नंबर पे, आपको डिटेल मिल जाएगी। वहाँ पर सारी पीडीएफ्स मिलेगी आपको, हिमाचल जी के जो है Topic Wise कवर करके, और मैंने सारे ऐसे क्वेश्चन डाले हैं जो बुकों में भी नहीं मिलेंगे। HPPSC से भी दो कदम आगे की तैयारी जो है आपको करा रहा हूँ। बाकी अगर फ्री में भी देखना होगा तो चैनल में प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जो है फ्री में आपको लेक्चर्स कराए जा रही है। ये Lecture 2 है, इससे पहले जो हमने टेम्पल्स ऑफ हिमाचल प्रदेश के जो है सारे हाई लेवल के क्वेश्चन कर लिए हैं। आज जो है हम किसके कर रहे हैं, Fairs and Festivals के, अगली रिवर्स वाले कर लेंगे। तो ऐसे Topic Wise आपको 5000 क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। उसके बाहर तो कुछ देखने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो बहुत ही अच्छा कंटेंट जो है आपके लिए यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट ला रहा हूँ। बस मुझे क्या चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, नहीं भी करना तो कोई बात नहीं, देखते रहो, अच्छा अच्छा कंटेंट आपको देते रहेंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे ज्वाइन कर लो, वहाँ भी जो है free study material, exam updates कुछ ना कुछ आपको मिलता ही रहेगा, क्योंकि अपना तो काम है कि करना है हिमाचल में कुछ अच्छा काम, बाकी आपका काम है अच्छी तैयारी करनी है और सिलेक्शन लेनी है, ठीक है। अब इलेक्शन के बाद जो है आपकी वैकेंसीज आएंगी तो तैयारी जो है टॉप लेवल में रखनी है, ठीक है। अब बच्चे जो है पढ़ते पढ़ते काफ़ी साल हो गए, तो सबसे ऊपर निकलना है तो तैयारी भी टॉप लेवल की रखनी है। अब तीन चार महीने पढ़ने से एग्जाम नहीं निकल रहे, सालों की जो है तैयारी यहाँ पर लग रही है। सिक्स देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. अब यहाँ पर जो है तीन स्टेटमेंट आपको दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है इनकरेक्ट कौन सी है, ठीक है, गलत स्टेटमेंट बतानी है। तो वन बाय वन जो है फिर से रीड कर लेते हैं कि स्टेटमेंट्स क्या दे रखी है। Halda festival is of the importance of Diwali for the local people of Chandrabhaga valley, ठीक है। जो हल्दा त्यौहार है वो चंद्रभागा घाटी में स्थानीय लोगों के लिए जो है दिवाली की तरह महत्व है। तो हाँ जी, जो हल्दा फेस्टिवल है ये कहाँ मनाया जाता है? लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। लाहौल स्पीति की जो चंद्रभागा वैली है, ठीक है, तो वहाँ पर जो है ये एक तरह से दिवाली की तरह ही फेस्टिवल है उनके लिए, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ पर जो है राइट स्टेटमेंट दी गई है। सेकंड देखिए, Halda is celebrated jointly by all the families where male child was born in the preceding year. तो हल्दा जो है उन सभी परिवारों द्वारा संयुक्त रूप से मनाया जाता है जहां पिछले वर्ष पुरुष बच्चे का जन्म हुआ है। तो ये हल्दा फेस्टिवल नहीं है, ठीक है, इस फेस्टिवल का नाम कुछ और है, क्या है? गोची फेस्टिवल नाम है, ठीक है, हल्दा नहीं है। एक्सप्लेनेशन में आपको बताऊंगा। यहाँ पर जो है गोची फेस्टिवल, ठीक है, ये भी आपका लाहौल स्पीति में मनाया जाता है जो गोची फेस्टिवल है। और यहाँ पर जो है जो मेल चाइल्ड है वो पैदा होता है तो उसके अगले ईयर जो है गोची फेस्टिवल को जो है मनाया जाता है, हल्दा को नहीं। हल्दा तो आपका एक तरह से न्यू ईयर फेस्टिवल टाइप है, ठीक है, दिवाली की तरह महत्व है, वो आपका जो है दिसंबर और जनवरी में मनाया जाता है हल्दा फेस्टिवल। मगर जो गोची फेस्टिवल है वो अगर कोई मेल चाइल्ड बॉर्न होता है तो प्रीसीडिंग ईयर में जो है कौन सा फेस्टिवल मनाते हैं? गोची फेस्टिवल मनाया जाता है। तो यहाँ पर जो है ये स्टेटमेंट गलत हो गई है। थर्ड देखिए, Phulej fair is celebrated in the month of Shravan और in the beginning of Asoj only in Kinnaur. तो यहाँ कह रहा है कि फुलेज जो मेला है वो श्रावण के महीने में लगता है या फिर बिगनिंग ऑफ असौज, ठीक है, इन किन्नौर। तो यहाँ पर एक मिस्टेक कर दिया इन्होंने, क्या वो कर दिया, ये श्रावण के महीने में नहीं, श्रावण के नहीं बल्कि भदौन के महीने में लगता है, ठीक है। तो फुलेज फेस्टिवल जो है किन्नौर में कब होता है? ये होता है भदौन के महीने में, श्रावण के नहीं भदौन के महीने में होता है। तो यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट गलत है। तो माइनर मिस्टेक है और काफ़ी जो है डिफिकल्ट क्वेश्चन है, अगर नहीं हो रही तो टेंशन की बात नहीं, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चन यहाँ डाले गए हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है, सेकंड और थर्ड गलत है, यानी ऑप्शन बी करेंगे, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट गलत है यहाँ पर। अब देखिए एक्सप्लेनेशन दे, दे रखी है तो पढ़ लेते हैं। हल्दा फेस्टिवल जो है चंद्रभागा घाटी के लोग जो है मनाते हैं, दिसंबर जनवरी में मैंने आपको बोला दिवाली की तरह महत्व है और न्यू ईयर फेस्टिवल की तरह भी इसे मनाया जाता है। फिर मैंने आपको बोला कि गोची फेस्टिवल जो है मनाया जाता है केलोंग में, ठीक है, केलोंग में मनाया जाता है, ये भी याद रखना। अगर एक मेल चाइल्ड जो है पैदा होता है तो उसके प्रीसीडिंग ईयर में जो है कौन सा अगले साल यानी कौन सा मनाएंगे, गोची फेस्टिवल जो है मनाया जाता है। तो यहाँ पर हल्दा नहीं गोची होगा, जो स्टेटमेंट थी वहाँ हल्दा दिया था, ठीक है। फिर यहाँ बोला Phulej fair is celebrated in the month of Bhadon, ठीक है, श्रावण दिया था वहाँ भदौन के महीने में जो है मनाया जाता है, या फिर beginning of Asoj only in Kinnaur. तो सिक्स का जो है यहाँ पर जो है आपका कौन सा सही था, पहला स्टेटमेंट ठीक था, बाकी दो गलत थे, ठीक है। आपको रीजन भी यहाँ पर बता दिया क्यों। सेवन देखिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. तो आपको यहाँ पर जो है स्टेटमेंट्स दे रखी है तीन, अब बतानी है कौन सी सही स्टेटमेंट है, तो वन बाय वन जो है पढ़ लेते हैं।
स्टेटमेंट में क्या बोल रहा है, Dholru fair is also known as Prithvi Puja. तो जो ढोलरू मेला है उसे पृथ्वी पूजा के नाम से भी जाना जाता है। तो बताइए जो ढोलरू फेयर है उसे क्या पृथ्वी पूजा के नाम से जाना जाता है? तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर जो है रॉन्ग है, बल्कि चरेवाल, ठीक है, जो ये चरेवाल यहाँ पर दे रखा है इसको जो है कैसे पृथ्वी पूजा नाम से भी जानते हैं। जो चरेवाल फेस्टिवल है इसे पृथ्वी पूजा नाम से भी जानते हैं। अब देखिए नेक्स्ट में बोल रहा है Chrewal fair is celebrated on the first of Bhadon और मिडल ऑफ जुलाई। तो यहाँ पर जुलाई गलत दे रखा है, ठीक है, अगस्त में होता है। जो चेरावाल फेयर है ये जो है फर्स्ट ऑफ भदौन और मिडल ऑफ जुलाई के जो है सॉरी मिडल ऑफ अगस्त में सेलिब्रेट होता है, ठीक है, यहाँ जुलाई दे रखा है तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगी। फिर बोल रहा है in Kullu Chrewal is known by the name of Chatrali and in Chamba it is known as Pathroru. तो जो चिरवाल फेस्टिवल है उसे कुल्लू में क्या बोल रहे हैं, चतराली बोल रहे हैं, ठीक है, चतराली नहीं बोलते बल्कि भद्रोंजो बोलते हैं, ठीक है, भद्रोंजो बोलते हैं। चंबा में तो पथरोरू में ही बोलते हैं, मगर चिरवाल फेस्टिवल को जो है कहाँ पर कुल्लू में चित्राली नहीं बल्कि भुद्रोंजो बोलते हैं। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। तो पूछिए कौन सी करेक्ट है, तो यहाँ पर देखिए तीनों ही स्टेटमेंट जो है गलत है। तो हम क्या करेंगे, नन ऑफ the above, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक नहीं है। अब देखिए एक्सप्लेनेशन में बता रखा है तो काफ़ी डिफिकल्ट है, चिरेवाल फेस्टिवल के बारे में ज़्यादा जो है बच्चों ने पढ़ा भी नहीं होगा। तो चिरेवाल फेस्टिवल है इसे पृथ्वी पूजा के नाम से जाना जाता है। ये जो है भदौन या फिर मिडल ऑफ अगस्त में मनाया जाता है। और कुल्लू में चिरेवाल फेस्टिवल को भद्रौंजो बोलते हैं और चंबा में क्या बोलते हैं, पथरोरू बोलते हैं। तो मैंने आपको बोला बुकों में भी क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, वैसे क्वेश्चन आपको जो है कराए जा रहे हैं, ठीक है। तो चिरेवाल फेस्टिवल ये हिमाचल प्रदेश का है, पृथ्वी पूजा इसे बोलते हैं। ये जो है भदौन महीने में या मिडल ऑफ अगस्त में मनाया जाता है। कुल्लू में इसे भद्रौंजो बोलते हैं और चंबा में इसे पथरोरू बोलते हैं। एट्थ क्वेश्चन देखिए, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. अब यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दे रखी है, आपको बतानी है ये कौन से फेयर के बारे में बताई जा रही है, ठीक है। दो statement, it is a famous fair observed in September at a number of places such as Bakloh, Karsog, Subathu. तो कह रहा है ये सितंबर के महीने में जो है चंबा के बकलो, मंडी के करसोग, सोलन के सबाथू जैसे कई स्थानों में मनाया जाता है। और यहाँ पर मेन अट्रैक्शन क्या है, सेक्रीफाइस ऑफ बफेलो बुल। तो जो भैंस बैल के जो है उसे जो है यहाँ पर बलि दी जाती है। तो कौन से फेस्टिवल की बात हो रही है, सायर फेस्टिवल की बात हो रही है, ठीक है। जोरना नहीं, थलोग नहीं, गुड़ नहीं, सायर फेस्टिवल, ठीक है। सायर जो है चंबा के बकलो में भी मनाते हैं, मंडी के करसोग में भी और सोलन के सबाथू में भी। और यहाँ पर जो है बफेलो बुल का जो है सेक्रीफाइस दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर सायर फेस्टिवल है। एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। नाइन्थ देखिए, अब यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें बता रखी है। जो सायर फेस्टिवल है ये आपका सितंबर के महीने में मनाया जाता है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कि कौन सा फेस्टिवल जो है कौन से महीने में मनाया जाता है, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो सैर फेस्टिवल सितंबर में मनाते हैं, चंबा के बकलों में, मंडी के करसोग में और सोलन के सुबाथू में। और मेन अट्रैक्शन क्या है, यहाँ बुफेलो बुल का जो है सेक्रीफाइस दिया जाता है, ठीक है। क्यों दिया जाता है, ताकि एक सिम्बलाइज करता है कि महिषासुर मर्दिनी थी, उन्होंने जो है जो डिमोन था, एनिमल जो था एक, उसको जो है मारा था, तो उसी के रूप में कि यहाँ बफेलो बुल का जो है वहाँ सेक्रीफाइस दिया जाता है ताकि स्ट्रेंथ बता सके यंग मैन की, ठीक है। तो यहाँ पर जो है महिषा जो महिषासुर मर्दनी है उनको जो है उन्होंने जो डिमोन को मारा था उसी की याद में जो है सैर फेस्टिवल मनाया जाता है। तो एक्सप्लेनेशन भी साथ में दे रखी है। अब नाइन्थ देखिए, यहाँ पर फेस्टिवल दिए और नेम्स दिए हैं, ठीक है, कहाँ पर मनाए जाते हैं, जैसे बिसोवा है, बिसु है, लिशु है, ठीक है, ये कहाँ कहाँ मनाए जाते हैं, ठीक है, बिसोवा, बिसु और लिशु। तो आपको जो है इसे मैच करना है। जैसे बिसोवा है, बिसोवा कहाँ मनाते हैं, कांगड़ा में मनाया जाता है। बिसु कहाँ मनाया जाता है, ये शिमला में मनाया जाता है। और लिशु जो है ये पांगी चंबा में मनाया जाता है। तो यहाँ पर नाइन्थ का राइट आंसर क्या है, नाइन्थ का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ठीक है। मैच करना था आपको, यहाँ फेस्टिवल बताए थे, बिसोवा कहाँ मना रहे हैं, कांगड़ा में, बिसु जो है ये शिमला में मनाया जा रहा है और लिशु कहाँ मनाया जा रहा है, ये पांगी में, ठीक है, चंबा के पांगी में मनाया जा रहा है। तो नाइन्थ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अब बताइए आपने क्या इन फेस्टिवल का नाम सुना था या नहीं सुना था? तो क्वेश्चन जो है डिफिकल्ट करने की पूरी कोशिश करी है मैंने यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर जो है गोम्पा बता रखे और बोल रहे हैं सिसु फेयर, ठीक है, सिसु फेयर यहाँ होता है, मगर बताइए कौन से महीने में होता है। सिसुर गोम्पा दिया है, गेमूर गोम्पा दिया है और मनी गोम्पा दिया है, ठीक है। लाहौल स्पीति में यहाँ पूछा जा रहा है, यहाँ पर जो है सिसु फेयर होता है, ठीक है, सिसु फेयर जो है ये बुद्धिस्ट लोग जो है मनाते हैं, तो ये पूछा जा रहा है कौन कौन से महीने में होता है, ठीक है। तो सिसुर गोम्पा में कब होता है, सिसुर गोम्पा में जो है जून में होता है। गेमुर गोम्पा में कब होता है, गेमुर गोम्पा में जुलाई में होता है और मनी गोम्पा में अगस्त में होता है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है यहाँ पर, ठीक है, ये आपके अलग अलग गोम्पा और कब कब यहाँ सिसु फेयर होता है। तो टेंथ का राइट आंसर क्या है, टेंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। बाकी एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन में और अच्छे से दिया है, जैसे Sissu fair is celebrated by Buddhist all over the Himalaya, ठीक है, बुद्धिस्ट लोग जो है सिसु फेयर को मना मनाते हैं। अब यहाँ पर जो है मास्क डांस जो है परफॉर्म किया जाता है, यानी मुखौटा पहन के जो है डांस किया जाता है। और ऐसा जो है सिसु गोम्पा में होता है, जहाँ पर जून में जो है सिसु मेला मनाया जाता है। यहाँ पर जो है मास्क डांस कहाँ होगा, कोर्टयार्ड में होगा, कि अंदर होता है, ठीक है, जो उनका जो मेन जो है गोम्पा वहाँ अंदर ही होता है मास्क डांस, बाकी में चाहे बाहर हो जाता है मगर सिसुर गोम्पा में अंदर ही होता है। अब देखिए सिसुर गोम्पा में जून में मनाया गया सिसु जो ये फेयर था, जुलाई में कब, जुलाई में मनाया जा रहा है गेमुर गोम्पा में, और अगस्त में मनाते हैं मनी गोम्पा में, ठीक है। तो सिसुर गोम्पा में जून में मनाया जाता है, गेमुर गोम्पा में जुलाई में और मनी गोम्पा में अगस्त में। तो इसको रट लेना, ठीक है। तो यहाँ पर सिसु फेयर जो मनाए जाते हैं सिसुर गोम्पा में जून में, गेमुर गोम्पा में जुलाई में और मनी गोम्पा में अगस्त में। तो याद रखना डिफिकल्ट होता है, इन क्वेश्चन को जो है बार बार रीड करना पड़ता है, रिवीजन करना पड़ता है, तभी याद रहेंगे। अभी पढ़ोगे महीने बाद याद करने की कोशिश करोगे नहीं याद रहेगा। इलेवन देखिए, consider the following three statements, ठीक है, यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दे रखी है, आपको बताना है चूज द करेक्ट आंसर, ठीक है, सही स्टेटमेंट यहाँ पर चूज करनी है। Lavi fair is a trade fair held in the month of Kartika, तो जो लवी फेयर है वो कार्तिका महीने में आयोजित किया जाता है। तो लवी फेयर कब लगता है, वैसे नवंबर में लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका कार्तिका मंथ है ये भी आपका जो है अक्टूबर नवंबर में होता है, ठीक है। कार्तिका मंथ क्या हो गया, हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग हो गया, ठीक है। तो अक्टूबर नवंबर में, तो हाँ लवी फेयर उसी टाइम होता है, तो ये आपका राइट स्टेटमेंट है। It is a famous for sale and purchase of Chaumurti horses, तो हाँ चौमूर्ति हॉर्सेस जो है उनकी जो है बिक्री और खरीद के लिए ये प्रसिद्ध है लवी मेला। तो हाँ जी ये स्टेटमेंट भी ठीक है। The fair is started by Raja Kehari Singh, हाँ राजा केहरी सिंह जो है उन्होंने तो स्टार्ट किया है लवी मेला इन 1861। तो यहाँ पर देखिए मिस्टेक आ गई ना, 1861 दिखा है बल्कि 1681, ठीक है। बुक में आप पढ़ोगे तो 1681 में जो है स्टार्ट किया था राजा केहरी सिंह, जो कि बुशार के राजा थे, लवी मेला को। तो यहाँ पर देखिए 1861 दिया था, यहाँ माइनर सी मिस्टेक थी, यही हमें पकड़नी थी। तो फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट ठीक है, थर्ड यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड, फर्स्ट और सेकंड ठीक है, थर्ड गलत है, यानी यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, इलेवंथ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है। फर्स्ट सेकंड ठीक है, थर्ड में क्या गलती थी, यहाँ 1861 दिया है, बल्कि यहाँ होना था 1681। अब एक्सप्लेनेशन में भी वो सब चीज़ें दी होगी। ट्वेल्व देखिए, match list one with list two, तो यहाँ पर फेयर एंड फेस्टिवल बताया एसोसिएटेड विथ, तो ये आपका जो है कून फेयर है, सुही फेयर है, नलवाड़ी फेयर है, लवी फेयर है। तो लवी फेयर तो हमने अभी पढ़ा, राजा केहरी सिंह ने जो है स्टार्ट किया था, बुशहर के राजा थे 1681 में। नलवाड़ी फेयर आपको पता होना चाहिए बिलासपुर में होता है, बुक में आपने पढ़ा होगा, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने जो है इसे स्टार्ट किया था। सुही फेयर जो है किसकी याद में, नैना देवी जो कि साहिल वर्मन की वाइफ थी, उनकी याद में जो है चंबा में मनाया जाता है। कून फेयर फिर कहाँ बचा, ये पतन वैली के साथ ही होगा, ठीक है। तीन पता लग गया तो चौथा तो ऑटोमेटिकली जो है ये आपका पतन वैली, ठीक है। कून फेयर किसे बोलते हैं, ये आपके फागली फेयर को ही बोलते हैं, ठीक है। कून फेयर जो है फागली फेयर को ही बोलते हैं और ये पतन वैली में जो है मनाया जाता है। तो देखिए ए का वन है, बी का टू है, सी का थ्री है, डी का फोर है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, यहाँ पर ट्वेल्थ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, ठीक है। सामने सामने जो है आंसर दे रखे हैं। अब एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है, जैसे Koon fair is a famous fair of Patan valley, ठीक है। पतन वैली का जो है फेमस फेयर है कून फेयर, और फरवरी के महीने में मनाते हैं, ठीक है। फागली फेयर बोल दो चाहे कून फेयर बोल दो, ठीक है। ये फरवरी के महीने में होता है पतन वैली में। फिर सुई फेयर है, ये अप्रैल में होता है। मंथ हमेशा याद रखना है, जो मेला है कौन से महीने में होता है। तो सुई फेयर जो है ये अप्रैल में होता है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। ये भी इंपॉर्टेंट है, आपने बुक्स में पढ़ा भी होगा। जो है नैना देवी जो साहिल वर्मन की वाइफ थी, क्वीन थी, उनकी याद में मनाया जाता है। उन्होंने जो है अपना सेक्रीफाइस दिया था ताकि चंबा में जो है पानी आ सके। तो सुही मेला कहाँ होता है, ये जो है चंबा में होता है, अप्रैल के महीने में होता है। और यहाँ पर जो है वुमेन्स और बच्चे जो है गैदर होते हैं, ठीक है, वही जो है अलाउड होते हैं, वुमेन्स और बच्चे। नेक्स्ट दिया है नलवाड़ी फेयर, तो ये डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने स्टार्ट किया था। नलवाड़ी फेयर कहाँ होता है, बिलासपुर में होता है। कौन से महीने में, मंथ भी याद रखना, मार्च में होता है। एटीन एट्टी नाइन में जो है इसे स्टार्ट किया गया। तो मंथ हमेशा याद रखने। कून फेयर यानी फागली फेयर फरवरी में पतन वैली में, सुई फेयर अप्रैल में हुआ चंबा में, नलवाड़ी फेयर बिलासपुर में होता है, कब, मार्च के महीने में, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने स्टार्ट किया 1889 में। और लवी फेयर हमें पता है राजा केहरी सिंह ने जो है इसे स्टार्ट किया, अक्टूबर नवंबर में होता है ये रामपुर में, ठीक है। तो लवी फेयर जो है राजा केहरी सिंह ने स्टार्ट किया और एक इंटरनेशनल फेयर भी है और बिगेस्ट स्टेट फेयर है हिल स्टेट्स का। थर्टीन देखिए शोटो, ठीक है, शोटो दे रखा है, is the festival celebrated at which of the following places. अब ये शोटो जो है, शोटो यहाँ पर बोल रहा है निम्न में से किस स्थान पर मनाया जाता है, धर्मशाला में, पालमपुर में, बैजनाथ में, नन ऑफ the above में। तो बताओ शोटो जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है, तो शोटो जो है ये धर्मशाला में मनाया जाता है। अब यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में दे रखा है कि Tibetan Institute of Performing Arts है, एक ओपर ओपेरा फेस्टिवल रखता है जिसे शोटो बोलते हैं, ठीक है। तो ये एनुअली रखते हैं। तो ये कहाँ पर हो रहा है, धर्मशाला में, ठीक है। धर्मशाला में टिपा वाज फाउंडेड इन 1959, ठीक है। 1959 में धर्मशाला में जो है इसे इस्टेब्लिश किया, धर्मशाला में मैक्लोडगंज में। तो Tibetan Institute of Performing Arts जो है 1959 में जो है इस्टेब्लिश किया गया धर्मशाला में, और धर्मशाला में जो है ये शटो फेस्टिवल होता है, ठीक है, एक ओपेरा फेस्टिवल होता है। तो यहाँ पर थर्टीन का राइट आंसर क्या है, ये आपका धर्मशाला में होता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं 14 क्या है, यहाँ पर जो है दो स्टेटमेंट दे रखी है, तो ये शायद एच एस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए Fagli festival is celebrated in Patan valley in July. अब मैं आपको बोल रहा था, एक पीछे क्वेश्चन था वहाँ कून फेयर जो है कहाँ पर होता है, पतन वैली में, ठीक है, हमने मैच किया था, तो मैं आपको वहाँ फागली फागली भी बार बार बोल रहा था, क्यों बोल रहा था? अब देखिए फागली फेयर जो है पतन वैली में होता है जुलाई में, तो वहाँ मैंने आपको बताया कहाँ पर जो पतन वैली में फागली फेयर या कून फेयर होता है वो जुलाई में नहीं फेबररी में होता है, ठीक है, वहाँ लिखा भी था कहाँ पर, फेबररी में होता है। तो यहाँ पर देखिए मिस्टेक है, जुलाई लिखा है। अब बोल रहा है Halda is the new year festival of Lahaul celebrated in month of March. अब ये भी हमने पढ़ा, जो हल्दा है इसे दिवाली की तरह भी मनाया जाता है और न्यू ईयर फेस्टिवल भी है, ये दिसंबर और जनवरी में मनाया जाता है। यहाँ देखिए मार्च लिखा है, तो यहाँ पर महीने गलत लिख रखे थे, बस यही बात थी। तो यहाँ पर जो है दोनों ही स्टेटमेंट गलत है। तो फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, statement one and statement two are incorrect. क्यों गलत है? फागली फेयर जो है पतन वैली, लाहौल स्पीति की पतन वैली में होता है, जुलाई में नहीं फेब्रवरी में होता है। हल्दा फेस्टिवल जो है ये न्यू ईयर फेस्टिवल की तरह ही है और ये जो है दिसंबर और जनवरी में होता है, मार्च में नहीं होता। तो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स जो है एग्जामिनर पूछ लेता है एग्जाम में, तो डिटेल में चीज़ें पता होनी चाहिए। फिफ्टीन देखिए, in which month is the Nalwari fair in Bilaspur Himachal Pradesh celebrated. तो बिलासपुर का जो नलवाड़ी मेला है वो कौन से महीने में, अभी हमने पढ़ा कि नलवाड़ी मेला जो है डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने स्टार्ट किया 1889 में, कौन से महीने में होता है तो बताइए, अभी हमने पढ़ा था। तो 15 का राइट आंसर क्या है, 15 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी मार्च है, ठीक है। मार्च के महीने में जो है नलवाड़ी मेला होता है बिलासपुर में, डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने इसे स्टार्ट किया 1889 में, ठीक है। तो महीने हमेशा याद रखते हैं जो मेला है वो कौन से महीने में होता है। तो 15 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अब देखिए पूरा यहाँ डिटेल में देखा है, नलवाड़ी फेयर जो है डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने स्टार्ट किया, ये जो थे superintendent of Shimla hill states थे, इन 1889 में इन्होंने स्टार्ट किया। यहाँ पर क्यों स्टार्ट किया गया था, क्योंकि शॉर्टेज थी गुड ब्रीड ऑफ कैटल्स की, तो उसके लिए जो है इसे स्टार्ट किया गया था बिलासपुर में। अब 16 देखिए, on which day does the Minjar fair of Chamba begin according to Vikram Samvat. तो ये जो क्वेश्चन है नायब तहसीलदार में आया हुआ है 2018 में, ठीक है। विक्रम संवत के अनुसार जो है चंबा का मिंजर मेला किस दिन शुरू होता है, तो कब होता है, 16 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, ठीक है, on the second Sunday of the month of Shravan. तो ये याद रखना है आपने, ये नायब तहसीलदार के 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है कि मिंजर मेला जो है कब स्टार्ट होता है, तो ये ऑन द सेकेंड संडे, ठीक है, on the second Sunday of the month of Shravan. तो श्रावण का जो महीना है उसके सेकेंड संडे को स्टार्ट होता है मिंजर फेयर। तो 16 का राइट आंसर क्या है, 16 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखते हैं 17 नवाला फेस्टिवल, ठीक है। नवाला फेस्टिवल जो है ये कौन मनाते हैं, गद्दी मनाते हैं, ठीक है। गद्दी लोग जो होते हैं वो इस फेस्टिवल को जो है मनाते हैं। तो इसमें जो है कौन से गॉड को डेडिकेटेड होता है, ठीक है, कौन से देवता जो है उसकी ये पूजा करते हैं, तो किसकी करते हैं, विष्णु, ब्रह्मा, शिवा या दुर्गा। तो ये भी बुक में आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, शिवा की पूजा करते हैं, ठीक है। तो नवाला फेस्टिवल जो है गद्दी लोगों द्वारा मनाया जाता है, उसमें शिवा की जो है ये पूजा करते हैं। तो यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, Gaddis of Kangra, Chamba, Mandi, Kullu celebrate Nawala festival, ठीक है। कौन मनाते हैं, ये क्वेश्चन पूछ लेंगे कि हाँ नवाला फेस्टिवल कौन मनाते हैं, हिंदू हो गए, बौद्ध हो गए, मुस्लिम हो गए, गद्दी हो गए। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए गद्दी लोग जो है नवाला फेस्टिवल मनाते हैं, ठीक है। और ये जो है लॉर्ड शिवा की इसमें पूजा करते हैं।
18 देखिए, after how many intervals is the Bhunda festival is celebrated in Himachal Pradesh. तो जो भुंडा त्यौहार है वो कितने जो है अंतराल में होता है हिमाचल प्रदेश में, 2 साल, 6 साल, 12 साल या 15 साल। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है 12 साल में, ठीक है। बुंडा फेस्टिवल जो है हर 12 साल बाद होता है, ठीक है। तो याद रखना है बुंडा फेस्टिवल जो है हर 12 साल बाद होता है। अब एक्सप्लेनेशन में भी कुछ चीज़ें बताई होगी आपको, जैसे बुंडा, शौंट और भोज है, ठीक है। ये तीन ऐसे फेस्टिवल है जो कि आपकी कुंभ के मेले की तरह मनाए जाते हैं हर 12 साल बाद, ठीक है। तो हर 12 साल बाद कौन कौन से फेस्टिवल होते हैं, बुंडा भी याद रखना है, शांट भी याद रखना है और भोज, ठीक है। ये तीन फेस्टिवल जो है कुंभ के मेले की तरह हर 12 साल बाद जो है मनाए जाते हैं। और बुंडा फेस्टिवल जो है परशुराम से कनेक्टेड है यहाँ पर, ठीक है। और ये कहाँ पर मनाया जाता है, अपर शिमला हिल्स में, कुल्लू में और मंडी में। तो यहाँ पर आपको याद रखना है बुंडा, शांट और भोज जो है ये हर 12 साल बाद मनाए जाते हैं। 19 देखिए, in which place of Himachal Pradesh is the famous fair called stone game held. तो हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर जो है पत्थर का खेल नामक प्रसिद्ध मेला होता है। तो कहाँ पर होता है ये सबको पता है, हलोग में होता है, ठीक है। पत्थर का फेयर, पत्थर का जो खेल है ये कहाँ होता है, हलोग में होता है, शिमला के हलोग में होता है। तो पत्थर का खेल जो है ये celebrated in district Shimla at village Halog, ठीक है। इसमें दो पार्टियां बनाते हैं लोग, फिर एक दूसरे पर ऊपर जो है पत्थर मारते हैं, ठीक है। अक्टूबर और नवंबर में ये मनाया जाता है। तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन जो है आपके लिए लेके आया हूँ। अगर आप हमसे ऑनलाइन कोचिंग भी लेना चाहते हो, चाहे आप हिमाचल में किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, तब भी इस नंबर पे WhatsApp कर देना seven zero one eight one eight six five six one पे, ठीक है। ऑनलाइन कोचिंग जिस एग्जाम की तैयारी कर रही हो उसका नाम लिखना, मैं आपको जो है क्लासेस की डिटेल दे दूंगा। डेली जो है 5 से 6 घंटे लाइव क्लासेस लेते हैं। हिमाचल में कोई नहीं देगा आपको लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड ही मैक्सिमम देते हैं, बाकी सैटरडे संडे को जो है डाउट सेशन कर लेते हैं। हमारी जो है डेली लाइव क्लासेस होती है 5 से 6 घंटे, हर एक सब्जेक्ट हम आपको पढ़ाते हैं, स्टडी मटेरियल हम देते हैं, लाइव क्लासेस डेली रिकॉर्डेड देते हैं, आपको टेस्ट सीरीज, प्रीवियस पेपर, हर एक चीज़ जो है कोर्स में प्रोवाइड की जाएगी। तो जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बस इस नंबर पर WhatsApp करना और उस एग्जाम का नाम लिखना, ऑनलाइन कोचिंग लिखना, मैं आपको डिटेल्स दे दूंगा हमारी क्लासेस की, ठीक है। 20 देखिए, at which place a fair is held every where only women and children are allowed to participate. तो मैंने आपको बताया था कौन सा मेला है जहाँ पर वुमेन और चिल्ड्रन ही पार्टिसिपेट करते हैं, कौन सा है, सूही मेला है, ठीक है। सूही मेला है वो कहाँ लगता था, अप्रैल के महीने में लगता था चंबा में, ठीक है। तो कहाँ पर, चंबा में जो है सूही मेला होता है अप्रैल के महीने में, जहाँ पर वुमेन एंड चिल्ड्रंस जो है पार्टिसिपेट करती है। क्यों मनाया जाता है, क्योंकि साहिल वर्मन की जो वाइफ थी, क्वीन थी नैना देवी, उन्होंने जो है अपना सेक्रीफाइस दिया था ताकि चंबा में जो है पानी आ सके। तो ट्वेंटी का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 21 देखिए, अब यहाँ देखिए एक्सप्लेनेशन में वही सब चीज़ें दी है। अब अगर डिफिकल्ट करना हो कि हाँ जो टेम्पल है, जो ये टेम्पल है नैना देवी का, ये कहाँ है, this temple is on Shahmadar hill at the back of Chamba town. तो यहाँ पर कहेगा कि हाँ नैना देवी का जो टेम्पल है चंबा में कहाँ है, तो शामादार हिल में है, ठीक है। तो यहाँ एक्सप्लेनेशन में भी चीज़ें मैंने आपको दे रखी है। तो आप हमारा जब स्टडी मटेरियल लोगे वहाँ पर ये पीडीएफ आपको सारी मिल जाएगी, ठीक है। वहाँ एक्सप्लेनेशन में सारी चीज़ें बता रखी है। Which fair is not international in Himachal Pradesh, तो यहाँ पर कौन सा इंटरनेशनल फेयर नहीं है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। बैसाखी, मिंजर, शिवरात्रि, लवी। तो लवी, शिवरात्रि, मिंजर हमने इतने बार क्वेश्चन में देख लिया, ये तीनों ही जो है इंटरनेशनल है। बैसाखी जो है इंटरनेशनल फेयर नहीं है। अब मैं आपको बोल रहा था 7 इंटरनेशनल फेयर है हिमाचल प्रदेश में, तो सातों के नाम पता होने चाहिए, ठीक है। मिंजर, शिवरात्रि, लवी तो यहीं पर आ गया। एक रेणुका फेयर है सिरमौर का, जिसके बारे में हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था। कुल्लू का दशहरा हो गया। होली फेयर है जो कि सुजानपुर में होता है, ठीक है, होली फेयर सुजानपुर में। और एक कुल्लू का जो है विंटर कार्निवल, ठीक है, कुल्लू का विंटर कार्निवल भी इंटरनेशनल फेयर है। तो सात टोटल इंटरनेशनल फेयर है हिमाचल प्रदेश में। 22 देखिए, which fair is not match correctly, तो यहाँ पर आपको बताना कौन सा फेयर जो है करेक्टली मैच नहीं किया। अब होली फेयर मैंने आपको बोला इंटरनेशनल फेयर है, तो यहाँ सुजानपुर में होता है। नलवाड़ी फेयर जो है बिलासपुर में होता है। मिंजर फेयर कहाँ होता है, देखिए रामपुर। कोई सेंस बनती है चंबा में। इतना ईजी क्वेश्चन, ये पता नहीं कैसे डाल दिया मैंने। तो चंबा में होता है मिंजर फेयर, रामपुर लिखा हुआ है, ठीक है। रेणुका फेयर जो है सिरमौर में होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी गलत है। तो ये सारे जो है फेयर एंड फेस्टिवल के क्वेश्चन है। नीचे हमारे ऐप का लिंक भी देखा है, अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो नीचे हमारे ऐप को डाउनलोड करके देखना, वहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज मिल जाएंगे, काफ़ी अफोर्डेबल कोर्सेज है, काफ़ी अच्छा कंटेंट जो है आपको दिया गया है वहाँ पर। बाकी वीडियो को इतना रखते हैं, ये Lecture - 2 था, इसमें फेयर एंड फेस्टिवल देखिए। अगले में जो है हम Lecture - 3 देखेंगे, ठीक है। तो प्लेलिस्ट चैनल की बनी हुई है, ठीक है, चैनल में प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें HPPSC के जो है हाई लेवल के HP GK question करा रहा हूँ, ऐसे जो आपको बुक में भी नहीं मिले। तो पूरा हिमाचल जीके यहाँ कवर किया जाएगा, 5000 क्वेश्चन आपको कराऊंगा, ठीक है। Topic wise टोटल 5000 क्वेश्चन होंगे, सारे ही नेक्स्ट लेवल होंगे जो बुकों में भी नहीं मिलेंगे। तो वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करो, नीचे कमेंट करके बताओ कि सर आप ये गलती कर रहे हो, ये अच्छा कर रहे हो, जो आपको अच्छा लग रहा है वो कमेंट करके मुझे बताओ, मैं नेक्स्ट वीडियो में जो है उसे सुधारने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी आपसे अगली क्लास में मिलूंगा, तब तक के लिए शब्बा खैर, थैंक यू।